द्रव्यमान और वजन। ये फल बेचने वाला व्यक्ति क्या कर रहा है? वो फलों के द्रव्यमान का अर्थात वस्तुमान का हिसाब लगा रहा है। उसके पास एक मानक खंड है जिसका वजन एक किलोग्राम है, जिसकी सहायता से वो सब्जियों को तोल रहा है। एक किलोग्राम मानक द्रव्यमान है अर्थात वस्तुमान है, जिसे दुनिया भर के सभी लोग समझते हैं और जानते भी हैं। वस्तुमान किसी भी वस्तु का निहित गुण होता है। वो अपने आसपास के बातों से स्वतंत्र होता है। वस्तुमान हवा, पानी, समुद्र तल या फिर एवरेस्ट हर जगह पर समान ही होता है। इसकी गणना करने की पद्धति भी स्वतंत्र होती है। क्या आप बता सकते हैं कि वस्तुमान की गणना कितने विविध प्रकार से की जा सकती है? वास्तव में किसी भी वस्तु के वस्तुमान का अर्थ होता है वो कितने और कितने किस्म के अणुओं निर्मित है। वस्तुमान अदिश राशि है और इसकी इकाई किलोग्राम है। चूंकि ये अदिश राशि है, अतः ये गणित के नियमों का पालन करती है। यदि हमने एक किलोग्राम चावल में एक और किलोग्राम चावल मिलाया तो इस बर्तन में जो चावल है उसका वस्तुमान दो किलो हो जाएगा। चलिए अब हम इस पुस्तक को तराजू पर रखते हैं। इसका वजन क्या है? वजन या वस्तुमान? चलिए कोशिश करते हैं। ये तराजू पुस्तक का वजन 600 ग्राम दिखा रहा है। वजन कांटे को अर्थात तराजू को वास्तव में वस्तुमान नापने के लिए ही बनाया गया है, पर वो वस्तुमान को नहीं नापता। तराजू वास्तव में बल को नापता है। जब हम इधर दबाते हैं तब भी हमें 600 ग्राम ही दिखता है, अर्थात यहां हम बल का प्रयोग कर रहे हैं। इसीलिए कहा जाता है कि तराजू मात्र बल को नापता है। जब हम इस पुस्तक को तराजू पर रखते हैं तब पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल उसे केंद्र की ओर खींचता है। इसके विरोध में तराजू द्वारा भी उतने ही बल का प्रयोग किया जाता है। चूंकि पुस्तक हिल नहीं सकती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये दोनों बल समान हैं। हम जानते हैं कि इस बल की गणना हम पुस्तक के वस्तुमान गुणा जी अर्थात गुरुत्वाकर्षण के होने वाले त्वरण द्वारा करेंगे। 9.8 मीटर प्रति सेकंड ये जी का सर्वमान्य मूल्य है। इन तराजुओं को योग्य रूप से जांचा गया है, अर्थात ये कैलिब्रेटेड है। हम कह सकते हैं कि ये तराजू अचूक मापक है। ये तराजू पुस्तक के कारण निर्माण बल की गणना करता है और उसे 9.8 से विभाजित करने से जो मूल्य प्राप्त होता है उसे वस्तुमान कहता है।
वजन वस्तुमान से संबंधित होता है और हम अक्सर इन दोनों संकल्पनाओं में गड़बड़ी कर देते हैं। वास्तव में संकल्पना के रूप में ये दोनों एक दूसरे से काफी भिन्न हैं। किसी भी वस्तु का वजन पृथ्वी द्वारा उस पर लगाए गए गुरुत्वाकर्षण का बल होता है। जब किसी वस्तु का मुक्त पतन होता है, तब नीचे की ओर होने वाली उस वस्तु का त्वरण g के बराबर अर्थात 9.8 प्रति सेकंड होता है। पृथ्वी की सतह पर वस्तु का वजन लगभग उसके वस्तुमान गुणा वजन के बराबर होता है, जो नीचे की ओर निर्देशित करता है। किसी भी वस्तु का वस्तुमान गुरुत्वाकर्षण पर निर्भर नहीं करता है। वहीं दूसरी ओर किसी भी वस्तु का वजन उसके वस्तुमान के अनुपात में भले ही होता है, पर इसके साथ वो इस बात पर भी निर्भर करता है कि आप किस ग्रह पर हैं, अर्थात वो स्थानीय गुरुत्वाकर्षण के क्षेत्र से अनुपात में होता है। यदि हम इस पुस्तक को चांद पर लेकर जाएं, कि फिर भी इसका वस्तुमान 600 ग्राम ही होगा और इसका वजन कितना होगा? स्मरण रहे कि गुरुत्वाकर्षण के कारण चांद पर जो त्वरण होता है वो पृथ्वी की तुलना में छह गुना कम होता है। जैसे जैसे हम ग्रह से दूर जाते हैं, हमारा वजन बदलता जाता है। यदि हम पृथ्वी के विभिन्न भागों पर जाएं, जैसे ध्रुवीय प्रदेश या विषुववृत्तीय प्रदेश, तब भी हमारे वजन में हल्का सा परिवर्तन आता है। सारांश, आज हमने महत्वपूर्ण भौतिक राशि के बारे में जानकारी ली, द्रव्यमान और वजन। चुनौती, यदि आप एवरेस्ट की चोटी पर खड़े हैं तो क्या आपका द्रव्यमान बदलेगा? माउंट एवरेस्ट पर आपका वजन क्या होगा?